जिता जिता करके बेच दिया भी दान समयावे, के मेरे समाज का आदमी है, आज कोई नहीं बोल राए, के बबाशाम बेटकर का फोटो होना चाहिए, नोट के उपर, समरा टसक का फोटो होना चाहिए, नोट के उपर, भाहत सिंग का, अस्वा गुल्ला खान का, महम पूरु जिनों नाजादी दिलवाई इस डेश को उनका फोटो औरना चाहिए कमाल कर दिया आप लोग कितने नलाइख लोग हो तुमारी हड़ियों में पानी बरा पड़ा है मुझे नहीं लगता तुम मापूर्शोंगी उलाद हो कही न कहीं मिलावट है तुमारे लोगों में अरे नलाइख हो अरे गधे के बच्चे हो तुम लोग जो अपने महापूर्शोंगी बात नहीं बानते जोती वाँ फुले चले गए तुमें समझाते समझाते बबास अंबेड कर चले गए मन्ने और सब काशी नाम चले गए और आप लोग दिरे दिरे निष्टे नाभूत हो परायोजित RSS का कारीकरम BJP का कारीकरम थाओ जिसके दवारा दिल्ली के लाला जी को प्रोजेक्ट किया गया उसको दिल्ली में मुखबंतरी बढ़ाया गया साथियो पहले तो कॉंगरेस और BJP मिलके खेलते थे अब एक तीसरा पार्टनर और आगे इनका लाला जी ताकि द दिल्ली में जब सरकार बनी उससे पहले परचार किया गया खूब दबा करके वाल्मी की समाज के लोगों में बहुजे समाज के लोगों में और मुस्लिम समाज के लोगों में कि ये एक आदमी आया नया आदमी है और कुछ ने कुछ नया करके दिखाएगा साथियो उस समय वालमी की मंदिर में जाडू का लॉंच किया गया, पार्टी को लॉंच किया गया, और जैसे ही सरकार बढ़ती है, उसके बाद अक्षर दाम मंदिर में दिवाली पूजा होती है, उसके बाद हनुमान चालिसा, कनाट पलेस के जो हनुमान मंदिर होती है, उसके बाद दिल्ली में जो जम्रा है उसकी आरती शुरू होती साथियों और ये काहनी यहीं पर नहीं रुकी ये काहनी साल दर साल बढ़ती गई और जो लोगों को बहका करके सरकार में आये थे उन लोगों को नजर अदाज करते गई आपने देखा दिल्ली में जो दंगे हुए उसमें सुप्री दाज तेरा है उनी दंगों में ताहिर हुसैन को फसाया गया और केजरिवाल आज तक उसके उपर कुछ नहीं बोला दिल्ली के एक मुस्लिम मंतरी को केजरिवाल के दोरा फसाया गया मैं आपके सावने बेठ हुँ आज तक कोई करवाई नहीं लेकिन हमें भी पार्टि से निकाल दिया गया शातियों ये क्या कारण जान और जो अभी लेटस्ट कारण है आप देख सकते हो राजिंदर पाल गोतम जो इनके मंतरी थे 6 साल से उन्होंने जब इसी महीने को बबासावा बेड़ करके जो दम दिक्षा समारो उसमें जब भाग लिया गया तो उससे परदे के पीछे से इस्तीफा ले लिया गया और इस्तीफा लेने के बाद उसको ये भी बोला गया कि आप थोड़ सा आराम से रही हो सकता है हम आपको दुबारा बढ़ा दे उसको चुप करा गया उसके बाद साथियो हम लोगों ने मिलकर के राजिंदरपाल गोतम का साथ दिया और एक यातरा उसके निवास से बाबसाब मिड़कर के निवास तक निकाल दी चोदा अक्तुबर गो वो यात्रा काफी सफ़न रही बहुजन समाज के काफी लोगोंने उसमें स्योग किया और वो स्योग राजिन्देपाल गोतं का नहीं ये राजिन्देपाल गोतं के द्वारा गए किया हूँ-शाहसिक कारिय है जो 22 परती के आप उनों ने किया उसका समर्थन था जाती हो उसके बाद हापते 10 दिन के बाद दूसरे वैक्ति को मंत्री बढ़ा दिया गया जो भौती पैसेवारा रिचस्ट परसन है और बहुत जिन समाद से ही वो आता है अपने S.C. कटेगरी से आता कि S.C. का ही मंत्री बना था बावासाव अंबेड करने ये प्रावधान कर रखा है तो जो दिया इत को बावासाव अंबेड करने दिया और जब पंजाम में चुनाओ था तो केजरिवान ने कहा के बिजेपी वालों को तुम सावरकर को पढ़ाओ हम बावासाव अंबेड कर को पढ़ाएंगे आज तक दिल्ली के सरकारी स्कूलों में या पंजाम के स्कूलों में बावासाव अंबेड कर का सिलेबस लागू नहीं हुआ और आदेश पारित कर दिया केजी तिल्ली के सरकारी डिपार्टमेंट के अफसरों में ओफिसेज में सारी जिगे बावासाव अंबेड कर वागत सिंग का फोटो लगेगा पंजाम में बावासाव अंबेड कर के विचारों का आदमी है कुछ अलग करेगा लगता है ये भगत सिंग के विचारों का आदमी है लगता है ये बाबा साम अबिड़कर के विचारों का आदमी है जो शिक्ष्या की बात करता है जो स्वास्ते की बात करता है जो भगत सिंग की बात करता है जो अबिड़कर की बात करता है लेकिन साथियो कहा था कि अगर अच्छूतों को अधिकार देने पड़े तो इससे तो हम गुलाम ही अच्छे हैं तो अच्छूतों को अधिकार देना इन लोगों की अउकात नहीं है ना ये लोग उस परवर्ती के हैं इनसे तो अंग्रेज बहुत अच्छे दे और ये बात यही तक नहीं र लाम से हमें कोई भी कदरी आपके कृष्ण से आप कृष्ण के नाप पर वोट मांगे आप राम के नाप वोट मांगे लेकिन बावा समंबेड करो और भगत सिंग का फोटो दिखा करके छलावा मत कीजिए क्योंकि हमेशा से ही आप लोगों के संस्कारों में ये रा है आपने हमेशा जो भी लड़ाई लड़ी है वो छल से लड़ी है चाए आपने बाली का मत किया हो चाए महिशा सुर का मत किया हो जितने विमारे बावपूर्श हैं चाए एकलेव का काभू ठावागा हो आप लोग आया लाला जी का दिल्ली के लाला जी का मैं लाला जी कहता हूँ क्योंकि ये लुक्नी आऻ गजती था अर्विंद केजरीवाल की अपनी company और अभी ब्याना आया गुजरात में कि देश की अर्थवरस्था गिर रही है बहुत दैनी हालत है देश की अर्थवरस्था की और रुपया रोजगी रोज कमजोर होता जा रहा है तो इसको ठीक करने के लिए वेपारी जो अपने दफ्तर में जाता है तो सबसे महले गडेश की लक्षमी जी की पूजा करता है और जब जागर के अपनी सीट पर गल्ले बे बैठता है उसी तरफ में इसने कहा लाला जी ने के एक तरफ गांधी की फोटो है गांधी की फोटो रहने दो वो इनका बाप है इसलिए का और दूसरी तरफ गडेश की और लक्षमी की फोटो होनी चाहिए भारत की करंसी पे ये लाला जी ने कहा और रिकॉर्ड कहा आज तक पे कहा और इन्होंने कहा कि मैं चिठी लिखूँगा देश के परदारमंत्री को कैसा होना चाहिए चलो अब समको पता लग गया होगा देश में इस देश के नलायक बहुजनों को पता चल गया होगा और नलायक मनेरटी के लोगों को पता चल गया होगा कि ये जो आदमी है बाहर से बबासा अम्बेडकर का और बगत सिंग का फोटो दिखाता है लेकिन इसके अंदर ब्रमा विश्रु महिश का आवास है ये मुझे लगता है मनुवादियों के लिए राजनीती में एक नया चमतकार है आउतार है मुझे नहीं लगता कि ये किसी भी ये बाबसा अम्बेडकर या भगत सिंग के विचारों से प्रभावित है तो ये तो वही बात हो गई जोनके आपावत है बगल मुझे राम और बगल में छुरी बाहर बाबसा अम्बेडकर और बगत सिंग इसके कपड़ उतरवा के देखलो नंगा करके देखलो जैसे प्रश्च का 5G है 5G बचने की जरूरत है आप लोगों को आप लोगों को बचने की जरूरत है इस नोटों के उपर करन्सी के उपर जो सरू से ही भारत में लागू हुआ है हमें नहीं चाहिए ये कणपती और गनेश जी या लक्ष्मी जी और हम तो कहते हैं कि आप लोग विदेशों में जाके देखिए कोण से जो ना बिल गेट्स ने गनेश का या लक्ष्मी जी का फोटर नगादा आओ वो दुन्या का सबसे है मीराद्मी बणा ये कोण सी दावना है तो आप लोगों बचने की जरूरते इस बेरूपिय से और मैं तो कहते हूँ इसके ओपर मुकदमा दर जोणा चीए इसने देश द्रोगा काम किया है और दिल्ली पुलिस को इसके ओपर फायार करनी चाहिए कि जो इस तरह का इसने ब्यान दिया कि जो ही हमेशा से ही चाहे अंग्रेजों का राज हुआ हो चाहे मुगलों का राज हुआ हो आप लोगों नहीं उनको बैकाया और उनके साथ लगे रहे हमेशा राजदर्वारी बन करके और आज भी वही काम कर रहे हैं ये लोग और बबासाम बेड़कर की एक बात मुझे याद कि बढ़िया वेपार करता है राजनीती कभी नहीं करेगा राजनीती के आड़ में वेपार करेगा और मैं आपको बता दू एक करोड से कुछ लाख रूपय की पेमंट हुई है पंजाब सरकार से फेस्बुक को भी दो-तिन दिन पहले मैंने जसराज जसी जी की फेस्बुक प पीटा जा रहा है तो ये बचने की आउ सकता है आप लोग को और बहुजन समाज के जो लायक लोग बैठे हैं इसके साथ बैठे हैं उनको भी समझने की जूर्थ है अरे तुम एक बाप की उलाद हो और बावासाम बिढ़कर अपना अधर समानते हो दो छोड़ दो आज इस बेरूपिये को छोड़ दो आज इसको गादी कियोबाद को और आज उस समाज में हम इसकी नाग के नीचे से दिल्ली की सियम की कुरसी निकाल के लाएंगे दली तोर मुसलमानी खटे हो गर करे दिल्ली आप लोगों किये लेकिन आप लोगों को इस समझ में नहीं आती सही आप लोग हमेशा इसलिए काम करते है कि आपको शुर्क्षा पर दा रहेे अरे सुरिक्षा देने वाला है कि योकात काइन किये जो हमें सुर्क्षा देंगे आप अपने हांपमे सक्सम है आप लोगोंने बड़ी-बड़ी लड़ाइया लड़ी है चाहे गोरे काउं का एत् चाहे रविदास मंदिर की लडाई हो कोई सीवी लडाई उठाकर के देख लिए हमेशा भोज़न समाद के लोगों ने जिती है तो आप लोगों डढ़ने की जोरत नहीं है इस लाला से मैं तो कहता हूँ जितने भी हमारे भाई है उन लोगों को छोड़े नी चीए हमादी पार्टी या जो भी दूसरी पार्टी में बैठे चम्चे बढ़कर के साब काशिराम कहते दिना के चम्चा किसी का नहीं होता है और उसके इससे कुछ नहीं आता वो बाद में खाली रहता है आज देख लो चम्चोई क्या आलत हो रखे और मैं इस वीडियो के माद्यम से राजिंदे पालगोतम जी से भी निवेज़र करता हूं कि मुँ पहते के मार इसके स्तीफा जो इसने कल ब्यान दिया है उसी को पर स्तीफा दे के मार इसकी पार्टी से इसकी प्राथवी सदेस्ता भी छोड़ दे नी तो ये आपको निकालेगे आप फिर रोते रहना पिटते रहना समाज आपकी बात नहीं शुड़ेगा और मैं कहता हूं आपको और रिकॉर्ड कह रहा है ये बात दिल्ली विधानस्वा में बाइस प्रतिग्याए पढ़िये राजिन देपाल गोतम जी और जब ये लाला आपका विरोध करता है इसके मूँ पे फैक के मारा इस्टीफा और बाबास्वाम बेटगर की बाइस प्रतिग्याए उड़ाना विधानस्वा में ऐसे और आप अंदर ये काम करना और हम लोग बाहर खड़े रहेंगे देखते हैं ये लाला कैसे विधानस्वा से बाहर निकलता है तो आप ड़ड़े की जूर्त नहीं है अब वोट अमारा राज तुमारा नहीं चलेगा अब खड़ा अपने आप लोगो बाबा साम बेड़े करका सबना पूरा करना होगा कि बाबा साम बेड़े कर चलेगे और आप लोग दिरे दिरे निष्टे नाभूत हो जाओगे इस देश से बुद्धिजम का अम्बेड करवाद का सब चीजों का सफाय है इमनों वादी लोग दिरे-दिरे करते जा रहे हैं और आप लोग चुप-चाप अपने घरों में बैठें आप लोगों खडाना पड़ेगा अज बाबा सवाम बेड़कर की विचार दारगों बचाने के लिए तो मैं आप लोगों से निवेजर करता हूँ जितने भी बहुजे स्वाज के लोग मेरी बात को सुने है कि आप संकल्प करलो पूरे देश के बहुजे स्वाज के लोग दो हजात पक्चिस में चुराओ है दिल्ली में दिल्ली सरकार का पुरे देश के पुरी दुनिया के बहुजन वाजाओ दिली और इस लाला को उस CM की कुर्सी से टाने है काम हम लोग करेगे क्योंकि वोट हमारे जाता है और जिसके वोट जाता होते हैं उसका राजा मरता है और तुमने गुलामों को बेज दिया है क्योंकि बहुजन को जिताजी दिलवाई इस टेश को उनका फोट होना चाहिए कमाल कर दिया आप लोग कितने नलाग लोग हो तुमारी हडियों में पानी बरापडा है मुझे नहीं लगता तुम मापूरसोगी उलाद हो कहीना कही मिलावट है तुम्हारे लोगों में जो तुम लोग अपने हाक और दिकार के लिए निर लड़ सकते अरे सिखो, सिखो लोगों से सिखो छोट छोटे कंट्रियों से मैं आप लोगों से इसी अपील के साथ दुमारा से निवेदर करता हूँ कि इस बेरुपियों को पहचानो इस लाला को पहचानो इस वेपारिकों पहचानो इसने बेडागरक कर दिया दिल्ली का और यह बेडागरक देश का करने जा रहे ए तो साथियो आप लोगों से अपील है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाए ताकि लोगों को पता चले कि ये जो बेरूपिया लाला है ये किस तरह का आदमी है और ये किस तरह की कारीकरण चलाना चाहता है ये हम सब को बैकारणर के हमारा वोट लेकर के दिल्ली पे काभी जोगा फिर पंजाब पे काभी जोगा और गुजरात के दिलितों से खास कर अपील करूगा कि इसको अगर तुमारे आप वोट लेने आए तो इसको कहना कि बाइस परतिग्याओं पे आपका क्याराए है बाबासाम अम्बेर कर नास्तिक थे से बगाओ दिल्ली से जुते माने अकाम हम लोग करेंगे जैभी नुमारे अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूतें ताकि सभी लेटेस्ट कबरें पहुंच सकें आपक सबसे पहले